Hello guys, welcome back. So आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Channel Box Editor और Attribute Editor के बारे में। सो कैसे ये Maya में यूज़फुल होता है ये हम आज इस वीडियो में जानेंगे। तो जैसे ही मैं यहाँ पर आप देख सकते हो स्टैच्यू को मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो आप यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो Channel Box Editor में आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस है। ये है ट्रांसलेट, यानी यहाँ पे आप वैल्यूज़ दे सकते हो XYZ को कोई भी स्पेस में रोटेट कर सकते हो स्पेसिफिक नंबर्स डाल के, या स्केल भी कर सकते हो स्पेसिफिक नंबर डाल के। फॉर एग्जांपल इसको आपको बड़ा करना है दो स्केल से, तो इसको आपने सिलेक्ट कर लिया, तीनों को इस तरीके से ड्रैग कर लिया, एंड then समझो 5 यूनिट आपको बढ़ाना है, जस्ट 5 क्लिक किया और एंटर कर दिया, तो ये 5 यूनिट बढ़ जाता है इस तरीके से। एंड then यहाँ से आपने फिर से दोबारा से यहाँ पे सिलेक्ट किया, 1 प्रेस कर दिया, तो अपने ओरिजिनल पोजीशन पर वो आ जाता है। सेम विथ ट्रांसलेट भी है, आप देख सकते हो यहाँ पे आप Z axis में अगर आप मूव करोगे तो आप यहाँ पे वैल्यूज़ आपको दिखाई देगी। आप यहाँ पे स्पेसिफिक नंबर्स भी डाल सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं 10 डाल देता हूँ तो ये 10 यूनिट्स यहाँ पर आ गया, या 10 यूनिट्स -10 अगर मैं डालता हूँ तो वो -10 की तरफ जाता है Z axis में। आप सबको सिलेक्ट करके आप यहाँ पे 0 प्रेस करोगे तो वो उसके ओरिजिनल पोजीशन पर वो आ जाता है। सिमिलर विथ रोटेट के साथ भी ऐसे होता है। तो समझ लीजिए आप ये रोटेट सिलेक्ट कर रहे हो एंड then इसको आपको 90 डिग्री घुमाना है, तो आपको बस यहाँ पे सिलेक्ट करना है, 90 सिलेक्ट करना है एंड then enter, और ये 90 डिग्री में परफेक्टली गया। इसको आप 0 कर दोगे तो अपने ओरिजिनल पोजीशन पर आ जाएगा। तो आप जनरली यहाँ से भी रोटेट और रोटेट कर सकते हो, स्केल कर सकते हो, मूव कर सकते हो। अगर मान लेते हैं ऐसे बहुत ही क्रेजी है यहाँ पे, है ना, इस तरीके से आपने रोटेट कर लिया। आप देख सकते हो बहुत सारा वैल्यूज़ आ रहा है यहाँ पे, और एक्स में भी कर देते हैं इस तरीके से, कहीं पे फ्लोटिंग हो रहा है और भी स्केल हो रहा है, तो आप इसको ओरिजिनल पोजीशन पर लेकर आना चाहते हो तो आपको पता होगा कि XYZ के एक्सिस में वो 0 रहेगा, ओके, और फिर रोटेशन में भी ये सारे सब कुछ 0 रहेंगे। तो ये मैंने क्लिक कर लिया, या फिर आप सब कुछ इतना सिलेक्ट कर सकते हो रोटेट Z तक, और फिर 0 प्रेस करके एंटर प्रेस कर सकते हो, तो ये अपने ओरिजिनल पोजीशन पर आ गया। और स्केल हमेशा 1 ही रहेगा उसका ओरिजिनल पोजीशन। आप 0 करोगे तो वो दिखेगा नहीं, तो ध्यान रखो कि ये हमेशा स्केल इसका 1 रहना चाहिए, एंड then enter. तो Channel Box या लेयर एडिटर का यही काम होता है। अभी हम देखेंगे Attribute Editor के बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे जियो आता है, यानी ये जियो, ये सारे नोड्स होते हैं जो एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। आप यहाँ पर भी देख सकते हो विंडोज़ और नोट एडिटर में भी आप बस इसको क्लिक करना है, ऐड करना है। आप देख सकते हो यहाँ पे शेप है और उसका जियो है, तो ये वही चीज़ है जो इस नोड एडिटर में रहता है, राइट। सो यहाँ पे आप देख सकते हो इसका शेप, तो ये कैसा शेप है ये हम आगे की वीडियोस में देखेंगे कि कैसे हम इसका यूज़ कर सकते हैं। और फिर हमारे पास आता है यहाँ पे मटेरियल, जहाँ पे आप कलर और ये सब चेंज कर सकते हो। जैसे जैसे आप काम करते रहोगे और मॉडल करते रहोगे, यहाँ पे हिस्ट्री जो है बढ़ती रहेगी। तो आपको यहाँ से हिस्ट्री डिलीट करनी पड़ती है, जो कि होती है एडिट में डिलीट बाय टाइप और हिस्ट्री। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ऑल्ट शिफ्ट डी यहाँ पे क्लिक कर सकते हो, या फिर आप यहाँ पे डिलीट बाय टाइप हिस्ट्री यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो उसकी हिस्ट्री जो है वो चले जाएगी। अभी फ़िलहाल कोई मैंने इस पर काम नहीं किया तो यहाँ पे कुछ है नहीं इसकी हिस्ट्री, तो यहाँ से कुछ वो नोड हिलेगा नहीं या कोई डिलीट नहीं होगा। सिमिलर तरीके से अगर आपने इस मॉडल को देखा, ये भी मॉडल सेम है। समझ लेते हैं मैंने इसमें मैं कुछ कर रहा हूँ इसमें, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे स्मूथ डाल देता हूँ। अभी फ़िलहाल इसको इतनी समझने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ। आपने यहाँ पे इसको स्मूथ डाल दिया, आप देख सकते हो यहाँ पे पॉली स्मूथ फेस का एक नोड जो है आ गया है, राइट। तो आप यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हो आपको जितना चाहिए। तो ये नोड आप यहाँ पे कर सकते हो, यहाँ से आप रीनेमिंग कर सकते हो, लेकिन इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आप Attribute Editor को इतना घबराओ मत जब भी आप ऐसे काम करो कि इतना सारा ये सब क्या है, ये सारी चीज़ें क्या है। आप जैसे जैसे काम करते रहोगे आपको उसकी इम्पोर्टेंस पता चलेगी हर एक नोड की। फॉर एग्जांपल ये जियो है तो इसका ये ज्योमेट्री है, ये कैसा शेप है, कैसे आप कंट्रोल कर सकते हो शेप को, वो ये नोड दिखाता है। और ये सारे सब कुछ सपोर्टिंग है। और जब भी आप ऐसा कुछ काम करते हो और आपका काम हो गया है, फॉर एग्जांपल ये फिनिश मॉडल है, तो आप इसकी हिस्ट्री आप डिलीट कर सकते हो, जैसे मैंने बताया था एडिट, डिलीट बाय टाइप और हिस्ट्री। आगे मैं बताऊंगा कि कैसे मैं शॉर्टकट्स यूज़ करता हूँ ये हिस्ट्री वगैरह, मतलब यहाँ से मेन्यू से जाने की ज़रूरत नहीं है हमें, हम शॉर्टकट से भी क्लिक कर सकते हैं ऑल्ट शिफ्ट डी, या फिर मैं ए पकड़ के रखता हूँ और लेफ़्ट क्लिक करके रखता हूँ तो भी हिस्ट्री डिलीट आता है, राइट। तो इस तरीके से मैं Attribute Editor और Channel Box एडिटर को मैं यूज़ करता हूँ। तो आगे की वीडियोस में भी हम इसका बहुत ज़्यादा यूज़ करने वाले हैं। मैं कुछ एक प्रोजेक्ट बनाऊंगा जहाँ पे हम वर्क करेंगे और वहाँ पे हम देखेंगे कि कैसे हम इसका इस्तेमाल करते हैं। अभी के लिए बस समझ लो कि कैसे ये वर्क करता है, that's it. So guys, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए इस वीडियो को और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। Till then bye guys.